नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जितेंद्र सांगवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Jannat E Kashmir। दोस्तों, मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि कश्मीर में जाने का कौन सा समय सबसे अच्छा है, best time to visit Kashmir and सबसे अच्छा मौसम कौन सा है कश्मीर जाने का। दोस्तों, इस वीडियो हम बात करेंगे कि कश्मीर किस तरह पहुंचा जाए, श्रीनगर किस तरह जाया जाए। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इस चैनल पर मैं आपको कश्मीर के बारे में बहुत सारी जानकारियाँ देने वाला हूँ, बहुत महत्वपूर्ण जानकारियाँ जो आपके ट्रैवल के दौरान आपको काम आएंगी, आपके कश्मीर यात्रा के प्लान में आपको मददगार साबित होंगी। तो दोस्तों, अगर मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं, दोस्तों अगर हम बात करें फ़्लाइट के बारे में, तो कश्मीर आने के लिए भारत के सभी बड़े शहरों से श्रीनगर के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट है। श्रीनगर का हवाई अड्डा जो है वो शहर से मात्र 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, जहां से एयरपोर्ट से सीधे आपको डल गेट के लिए या लाल चौक के लिए आपको टैक्सीज मिल जाती हैं। दोस्तों, अगर आप छोटी फैमिली के साथ कश्मीर यात्रा करना चाहते हैं या अकेले यात्रा करना चाहते हैं तो फ़्लाइट सबसे अच्छा रास्ता है। अगर हम बात करें किराए की, फ़्लाइट के किराए की, तो गर्मियों में आमतौर पर ये 2500 से 3500 रुपये, 3500 रुपये तक की ये टिकटें बुक हो जाती हैं। और सर्दियों में अगर हम बात करें तो यही 3500 से 4500 रुपये तक आपकी टिकट बुक हो जाएगी। दोस्तों, फ़्लाइट से आने में आप कश्मीर घूमने के लिए अपना टाइम बचा सकते हो, ज़्यादा टाइम आप कश्मीर घूमने के लिए निकाल सकते हो। दूसरे नंबर पर अगर हम बात करें ट्रेन की, तो श्रीनगर के लिए डायरेक्ट ट्रेन सेवा नहीं है। आपको जम्मू या उधमपुर रेलवे स्टेशन पर आना होगा। अगर आप दिल्ली से या किसी शहर से ट्रेन बाई ट्रेन आते हैं तो उधमपुर तक आप आइए। उधमपुर से और बनिहाल के बीच की जो कि दूरी 93 किलोमीटर आप बाई रोड आपको तय करना होगा। उधमपुर से बस स्टैंड या उधमपुर रेलवे स्टेशन से आपको डायरेक्ट बस या प्राइवेट टैक्सी मिल जाएंगी। आमतौर पर किराया 100 रुपये से 200 रुपये के बीच होता है।
बनिहाल रेलवे स्टेशन से आप फिर से ट्रेन पकड़ सकते हैं श्रीनगर रेलवे स्टेशन के लिए। श्रीनगर का श्रीनगर का रेलवे स्टेशन भी शहर से मात्र 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। दोस्तों, बनिहाल से श्रीनगर तक का रेल किराया लगभग तीस रुपये है और टाइम एक से डेढ़ घंटे के अंदर आप श्रीनगर पहुंच जाते हो। दोस्तों, अगर जम्मू रेलवे स्टेशन पर आप उतरते हो तो वहाँ से आप बाई बस श्रीनगर आ सकते हो। अगर चार पांच दोस्त मिल करके इकट्ठे यात्रा आप कर रहे हो तो वहाँ से एक टैक्सी, फुल टैक्सी भी बुक कर सकते हैं, जो कि साढ़े चार हज़ार रुपये तक आपकी बुक हो जाएगी। अगर शेयर टैक्सी में आप आना चाहते हैं तो आठ सौ रुपये से हज़ार रुपये तक का किराया आपका लगेगा। दोस्तों, जम्मू से श्रीनगर आने के लिए आपको कम से कम भी आठ घंटे का सफ़र तय करना है, जो जिसकी दूरी दो सौ छियासठ किलोमीटर है। दोस्तों, इसमें आपको बहुत सारा टाइम देना होगा। अब तीसरे नंबर पर बात करें हम बाई रोड आने की, तो आप दिल्ली से बस में भी आ सकते हैं। आमतौर पर किराया ग्यारह सौ रुपये से पंद्रह सौ रुपये के बीच होता है। डीलक्स बसेज होती हैं, इसमें आप आराम से स्लीपर्स में आ सकते हैं। दोस्तों, अगर बात करें दिल्ली से श्रीनगर पहुंचने के खुद की गाड़ी से पहुंचने की, तो आपका चार हज़ार रुपये तक का फ्यूल इसमें खर्चा होगा। अब बात करते हैं दोस्तों, श्रीनगर आप पहुंचने के बाद रुकना कहाँ है, कहाँ पे रुकेंगे। तो दोस्तों, आप होटल में रुक सकते हैं, डल गेट पे, डल झील में स्थित हाउस बोट्स में रुक सकते हैं। बल्कि मैं आपको रिकमेंड करूंगा हाउस बोट्स में रुकने का, क्योंकि उसका अपना एक अलग अनु, अनुभव होता है और होटल की अपेक्षा उसका किराया कम होता है। दोस्तों, हाउस बोट की अगर मैं बात करूं तो एवरेज किराया आठ सौ रुपये से लेकर के और सुविधा के अनुसार पाँच से छः हज़ार रुपये तक हो सकता है। दोस्तों, आप अपने बजट के अनुसार इसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप कम सुविधाओं में काम चलाना चाहते हैं तो आपको हाउस बोट आठ सौ रुपये से लेकर पंद्रह सौ रुपये तक अच्छी ठीक ठाक क्वालिटी का हाउस बोट आपको मिल जाएगा। उससे ज़्यादा आप अगर लग्जरियस चाहते हैं तो आपको पच्चीस सौ रुपये से शुरू होकर के पाँच हज़ार रुपये तक के अच्छी हाउस बोट आपको मिल जाएगी। साथ में शिकारा का जो साधन है वो भी मिल जाएगा आपको। हाउस बोट पानी में खड़े होने की वजह से आपको डल लेक क्रॉस करने के लिए शिकारा चाहिए, जो कि हाउस बोट वाले प्रोवाइड करा देते हैं। दोस्तों, इसके बाद अगर हम होटल की बात करें तो होटल यहाँ श्रीनगर में पंद्रह सौ रुपये से पर पर डे से लेकर के और तीन हज़ार, चार हज़ार रुपये पर डे तक के आपको होटल मिल जाएंगे, जिसमें अच्छी खासी सुविधाएं होती हैं। अब दोस्तों अगर हम बात करें कुल खर्चे की, श्रीनगर विजिट के दौरान हमारा टोटल कितना खर्चा हो सकता है, तो दोस्तों अगर आप फ़्लाइट से आ रहे हैं तो गुलमर्ग और सोनमर्ग और श्रीनगर तीन दिन की आपकी यात्रा का हिसाब अगर हम लगाएं तो दस से बारह हज़ार रुपये प्रति व्यक्ति ये खर्च आपका हो सकता है। दूसरी बात अगर हम बात करें ट्रेन से आने की, अगर ग्रुप में आप यात्रा करते हैं चाहे तीन दिन का, एक दिन श्रीनगर लोकल साइट्स, दूसरे दिन गुलमर्ग, वापस श्रीनगर, तीसरे दिन सुबह सोनमर्ग या पहलगांव। तो दोस्तों लगभग आप तीन दिन का टाइम मान के चलें तो पाँच हज़ार से छः हज़ार रुपये प्रति व्यक्ति ये आपको खर्चा आएगा। तीसरी बात अगर हम करें अपने खुद की गाड़ी की, तो इन्हीं तीन दिनों की तो ये आपका खर्चा चार से पाँच हज़ार रुपये पर हेड हो जाएगा। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करो, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। आगे भी मैं इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारी आपको देते रहूँगा।